Hello friends, welcome to digital learning once again मैं हूँ अर्विन चोधरी और आप देख रहे हैं Java series और आज हम बात करेंगे कि हम command line argument element का जो हमारे command line argument के जो element होते हैं उनके बीच में arithmetic operation कैसे perform कर सकते हैं arithmetic operation means इनके बीच में addition, multiplication, subtraction या division कैसे perform कर सकते हैं तो इनी का एक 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 जामपल देखेंगे इसके लिए हम एक नई class create करेंगे और इस class का हम नाम देंगे command line argument arithmetic और यहां पर हम main method add कर लेते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम यहां चेक करेंगे क्योंकि है अगर हमें arithmetic operation perform करना तो हमें इसके लिए क्या चाहिए दो operator और operator चाहिए तो सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे कि हमारा more than one element होना चाहिए command line argument के जो element होने चाहिए more than one element होना चाहिए तो इसके लिए सबसे पहले हमें condition check करेंगे if arguments.length length does not equals to 2 तो अगर यह दो से कम है यह दो से कम है then हम क्या करेंगे alert generate करेंगे output generate करें system.out.println inter element तो यहाँ पर हम क्या देंगे inter element अगर यह दो से कम हुआ तो यहाँ पर हम देंगे elements else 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 क्या करें यहाँ पर यहाँ पर हम लेंगे string s1 equals to argument 0 तो हमारा जो 0 जो हमारा 0 index पर हमारा जो argument होगा s1 होगा then हम इसी तरह हमारा क्या string s2 equals to argument 1 जो हमारा one index पर जो argument होगा वो s2 के अंदर होगा then हम क्या करेंगे इन दोनों ही जो हमारा s1 है s2 है यह क्या है string है और हम इसको क्या कर लेते है integer में convert कर लेते हैं तो इसके लिए हम क्या लेंगे integer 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 dot parse integer then यहां पर हम इसमें pass कर देते है s1 similarly हम क्या करेंगे n2 लेंगे dot parse integer s2 then हम क्या कर लेते हैं हम यहां पर एक integer add ले लेते हैं और क्या करेंगे n1 plus n2 और इसे हम print कर लेते हैं तो यहां पर हम लेंगे system.out.println println और यहां पर हम देते add addition हम कर देते addition request to add तेरह हम क्या करते हैं इस प्रोग्राम को compile करते हैं हम पर यहां पर यहां पर मैं इसको इसकी नीचे ले ले लेता हूं यहां हम इसको एक काम करते compile कर लेते हैं यहां run configuration पर जाएंगे और यहां पर मैं कुछ value दूंगा 10 and 20 and then हम इसको run करके देख लेते हैं यह आप देख सकते हैं हमारी length इसने बताई 2 then 10 and 20 sorry मैं मेरा previous ही run हो दिया यहां पर हम मैं इसको compile कर वा लेता हूं यहां पर हम देते 10 and 20 then हम इसको run करके देखते हैं यह आप देख सकते हैं इसने हमें output दे दिया 30 तो इसी थरा आप subtraction, multiplication and division आप कुईसा भी arithmetic operation perform कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही thank you for watching this video